में आरटीई के तहत प्री प्राइमरी कक्षा में भी प्रवेश। ऑनलाइन आवेदन छः फरवरी से शुरू। चालू शिक्षा सत्र के लिए होंगे एडमिशन। न्यायालय के फैसले के बाद शिक्षा विभाग में राज्य के प्राइवेट स्कूलों में आरटीई के तहत प्री प्राइमरी कक्षा में एडमिशन की विज्ञप्ति जारी कर दी है। दरअसल शिक्षा सत्र बीस इक्कीस से राज्य सरकार ने आरटीई के तहत निःशुल्क एडमिशन के लिए एंट्री कक्षा पहली कक्षा कर दी थी। उसके बाद इक्कीस बाईस और बाईस तेईस में पहली कक्षा में आरटीई के अंतर्गत प्रवेश दिए गए। निजी शिक्षण संस्थानों के एक संगठन ने इस फैसले के खिलाफ न्यायालय में याचिका दायर की। न्यायालय के फैसले के बाद अब शिक्षा विभाग में फिर से प्री प्राइमरी कक्षा में प्रवेश की प्रक्रिया को लागू किया है। प्रारंभिक शिक्षा निदेशक गौरव अग्रवाल ने शुक्रवार को प्रवेश की विज्ञप्ति जारी कर दी है। निःशुल्क प्रवेश के लिए अभिभावक छः फरवरी से ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। प्री प्राइमरी कक्षा में विद्यार्थियों का निःशुल्क प्रवेश वर्तमान शिक्षा स्तर बाईस तेईस के लिए होगा। हालाँकि ये व्यवस्था आगामी स्तर तेईस चौबीस में भी लागू रहेगी। प्रारंभिक शिक्षा निदेशक गौरव अग्रवाल ने बताया कि प्री प्राइमरी प्लस तीन के लिए तीन से चार वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का एडमिशन हो सकेगा। वहीं प्री प्राइमरी प्लस चार के लिए साढ़े चार से पाँच साल तक के बच्चों का और प्री प्राइमरी प्लस पाँच के लिए साढ़े चार साल से छः साल से कम उम्र के विद्यार्थियों का एडमिशन हो सकेगा। ऐसे होगा एडमिशन। एडमिशन के लिए अभिभावकों को प्ले स्टोर से rajasthan private school app download करना होगा। इसी ऐप पर आवेदन फार्म है जिसे ऑनलाइन भरना होगा। आवेदन के बाद लॉटरी निकाली जाएगी और इसी लॉटरी के आधार पर प्राइवेट स्कूलों की 25 परसेंट सीट्स पर एडमिशन तय हो सकेगा। शिक्षा विभाग ने अब तक आवेदन की लास्ट डेट और लॉटरी की डेट्स के बारे में सूचना नहीं दी है। यह रहेगा टाइम फ्रेम। पंद्रह फरवरी को निकाली जाएगी लॉटरी। रिपोर्टिंग सत्रह को। ऑनलाइन आवेदन छः से तेरह फरवरी रहेगा। लॉटरी पंद्रह फरवरी को निकाली जाएगी। ऑनलाइन रिपोर्टिंग पंद्रह से सत्रह फरवरी। आवेदन पत्रों की जांच पंद्रह से बीस फरवरी। आवेदन पत्र में करेक्शन तेईस फरवरी। आवेदन खारिज की शिकायत चौबीस फरवरी। संशोधित आवेदन जांच सत्ताईस फरवरी। पोर्टल पर आरटीसी का चयन अट्ठाईस फरवरी को।